आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, ये जो दर्द आपको दिख रहा है ये है मछुआरे, fisherman पाकिस्तान के और भारत के। भारत के ज़्यादा हैं, 700 fisherman, छः सौ चौवन मछुआरे जो हैं वो अभी पाकिस्तान की जेल में बंद हैं और इक्यावन सिविलियंस पाकिस्तान की जेल में बंद हैं। वहाँ के भी हैं, ठीक है, वहाँ पे तकरीबन 338 के करीब सिविलियंस हमारी जेल में हैं और अट्ठानवे जो है वो मछुआरे हैं। कई बार ऐसा, ऐसा होता है कि हम पानी जो है वो प-, मतलब नहीं पता रहता भाई। देखो, आप पॉल्यूशन की वजह से ना जो हमारे पास वाटर है जहाँ पे मछलियाँ मिलती है वो कम होता जा रहा है, तो उसकी वजह से मछली पकड़ना मुश्किल। तो भाई नहीं पता है मछुआरों को, बेचारे क्रॉस कर गए, लेकिन उसके बाद इनके साथ वो चीज़ होती है जो हम सोच भी नहीं सकते। जनाब आपके साथ भी एक चीज़ होने वाली है, हमारा शानदार कोर्स फ्लो, इसको आप ज़रूर अवेल करें, क्योंकि हम एक लेवल मतलब आपकी प्रोडक्टिविटी पाँच गुना ज़्यादा बढ़ा सकते हैं, ठीक है। ये मात्र तीन सौ निन्यानवे का है, रवि सर आपको पढ़ाएँगे, तो आप इस कोर्स को ज़रूर अवेल करें, क्योंकि इसमें जो है जब ये कोर्स खत्म होगा तब आप खुद में इंप्रूवमेंट देखिएगा कि कितना ज़बरदस्त है। ये सारे शानदार कंटेंट्स है, तो हमारे ऐप पे आपको मिलेगा। दस जून से क्लासेस जो है वो शुरू होंगी, फटाक से कोर्स को अवेल करें क्योंकि ऑफर लिमिटेड टाइम का है। तो हम बात करेंगे यहाँ पे किसकी, यहाँ पे मछुआरों की। अब मछुआरों की क्या बात करेंगे, देखिए मछुआरों की अगर बात करें तो उनकी अब एक ही उम्मीद है, वो है जतिन देसाई। जतिन देसाई, जतिन देसाई बेसिकली क्या करते हैं, कोई भी अगर मछुआरा पकड़ा जाता है पाकिस्तान में, मान लीजिए कोई जा रहा है बढ़िया आराम से मछली पकड़ने, अब नहीं पता है यार कहाँ टेरिटोरियल वाटर है, कहाँ क्रॉस कर गया, पकड़ लिया उनको, धर लिया, धर के जेल में डाल दिया। अब जेल में डाला तो मारा पीटना शुरू। अब होता क्या है कि आमतौर पे भाई देखिए फॉरेन लॉ के हिसाब से इनके पास कोई पासपोर्ट तो होता नहीं है, तो आप छह महीने तक उनको जेल में नहीं रख सकते। छह महीने बाद, मतलब छह महीने के बाद आपको उनको छोड़ना ही छोड़ना है। लेकिन कई बार इतना टाइम तक, मतलब समझ लीजिए कि काफी ज्यादा टाइम तक ये जेल में रहते हैं बेचारे, और they don't have any option बहुत समय तक। अब प्रॉब्लम ये होती है कि देखिए इंटरनेशनल लॉज तो बहुत सारे हैं, लेकिन भाड़ में गए, वो सब झोले में पड़े रहते हैं, क्योंकि एक देश अपने हिसाब से ही काम करता है। स्पेशली अगर आप बाहर चले गए, इफ यू आर आउटसाइड, तो आप समझ लीजिए कि बहुत मुश्किल है। वो बोलते हैं कि कोई हम इंटरनेशनल लॉ को फॉलो नहीं करते। बहुत अच्छी बात है कि यहाँ पे जतिन देसाई बताते हैं कि पाकिस्तान में भी बहुत सारे ग्रुप्स ऐसे हैं जो इसके लिए काम कर रहे हैं। कोई भी अगर fisherman, कोई भी मछुआरा अगर फंस जाता है पाकिस्तान जेल में भी, तो वहाँ के भी बहुत सारे ग्रुप उनको छुड़वाने की कोशिश करते हैं, और हम एक कोऑर्डिनेशन के साथ काम करते हैं। सबसे पहले आप उनकी नेशनैलिटी को साबित करना होता है कि उनकी नेशनैलिटी को कैसे साबित की जाए। अब जैसे ही आप नेशनैलिटी को साबित करेंगे उसके बाद डिपेंड करता है, एक महीना ही लगता है उसके बाद, एक महीना मैक्सिमम, एक महीना, एक बार नेशनैलिटी साबित हो गई और एक महीना के अंदर अंदर आप छूट जाते हैं। लेकिन दो तीन छह पांच छह साल, भाई दो लोग मर गए हैं। पाकिस्तान की जेलों में क्या हालत है वो मुझे बताने की जरूरत नहीं है, ठीक है। पाकिस्तान की जेल में जो सिविलियंस है वो सड़ रहे हैं, बहुत बुरी हालत है। कई बार तो वहां के सिपाही उनको निपटा देते हैं, कितने लोग वहाँ से आए हैं और उन्होंने अपनी आप बीती बताई है, कैसे उनको रखा जाता है, कितनी प्रताड़ित किया जाता है मेंटली और फिजिकली उनको कितना ज़्यादा तोड़ा जाता है, तो ये बताने की हमको ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ पे मछुआरे का क्या लेना देना, वो बेचारे क्या हैं, कुछ नहीं। अब उनको पता है नहीं, वो जब जाते हैं जर्नी पे मछली पकड़ने जाते हैं तो वैसे भी खाना वाना सब लेके जाते हैं, लेकिन वो लिमिटेड रहता है। बड़ी एग्जॉस्टिंग जर्नी होती है, बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होता है। अब उसके बाद उनको पुलिस वहाँ पे पकड़ के ले जाती है, तो ना ही उनके पास पैसा है, ना ही इतनी ज़्यादा वो एजुकेटेड है कि अपना केस वो परस्यू कर सके, और सालों सालों तक वो जेल में सड़ते रहते हैं। ठीक है, अब जैसा कि हमने बताया कि जतिन देसाई और बाकी पाकिस्तान के कुछ ग्रुप्स और इंडिया के ग्रुप, कुछ ग्रुप्स मिल के काम करते हैं ताकि इन लोगों की हेल्प की जा सके, बिना बात के जो फंसे हैं वो बाहर आ सके। आपको बता दूँ कि अब देखिए छह सौ चौवन मतलब टोटल 700 fisherman मछुआरे जो हैं वहां की जेल में बंद है, लेकिन अभी एक सौ अट्ठानवे मछुआरों को छोड़ दिया गया है और अभी 10 जून को और मछुआरों को छोड़ा जाएगा। तो ये कोऑर्डिनेटेड इफेक्ट है। अब प्रॉब्लम ये भी होती है ना कि कई बार पाकिस्तान की सरकार सही पॉलिटिक्स मतलब सही टाइम का वेट करती है कि कब हम इनको छोड़ें और कब सबसे बढ़िया समय हो जब हमारे रिलेशन या हमारी पॉलिटिक्स स्पेस पे फर्क पड़े। सब कुछ वोट बैंक है, सब कुछ पॉलिटिक्स है। कई बार ऐसा होता है जैसे सरबजीत को जब छोड़ा जाना था तो सरबजीत को नहीं सुरजीत को छोड़ दिया, सब पूरा हंगामा हो गया था। क्यों? लोगों का प्रेशर था वहां पे, वहां पे बहुत बहुत जो कट्टरपंथी थे कि क्यों छोड़ रहे हो ये वो फलाना धमाका। और सरबजीत कभी भारत वापस नहीं आया। बहुत ही दुखद घटना थी दोस्तों, बहुत ही एक कहते ना कि एक बड़ी मार्मिक कहानी है वो। तो ऐसा किसी के साथ ना हो तो अभी सरकार काफी ज्यादा इस पे गंभीर भी है। 2008 में कमेटी बनाई गई थी, कमीशन बनाया गया था, जिसमें चार जजेस पाकिस्तान के थे और चार जजेस भारत के थे। और ये इसी पे ही काम करेंगे कि अगर कोई गलती से चला गया पाकिस्तान, कोई मछुआरा है, क्योंकि देखिए अब तो आप एलओसी तो क्रॉस कर नहीं सकते, ठीक है, घूमने जा रहे हो तो वो भी नहीं है, क्या आपके पास रास्ता बचा? वही जो इंटरनेशनल वाटर है, पानी पे कोई लाइन थोड़ी ना खींची है। अब वो कभी उनकी जुरिस्डिक्शन में चले गए, अब उन वो सबको मालूम है कि भाई उनका कोई लेना देना नहीं है, वो बेगुनाह है, निर्दोष है, लेकिन फिर भी उनको जबरदस्ती जेल में धर मतलब डाल दिया जाता है। तो ये काफी ज्यादा दिक्कत जो है वो पैदा हो जाती है और उसके बाद फिर एक लंबा प्रोसेस जो है वो शुरू होता है। लेकिन 2008 में जो कमीशन बनी इसको 2013 में खत्म कर दिया गया, यानी कि जो लोग फंसे हुए हैं उनके लिए और बड़ी प्रॉब्लम। लेकिन अभी जतिन देसाई और उनकी पूरी की पूरी टीम काफी ज्यादा काम कर रही है। कोई भी अगर फंसता है तो सबसे पहले जतिन देसाई को ही फोन करता है कि भैया प्लीज हमारी मदद कर दीजिए, तो हम फंसे हुए, और उसके बाद फिर ये वो जो ये काम है वो शुरू करते हैं। फिर वहां पे पाकिस्तान के जो लोग हैं वो बहुत तुरंत उनके वहां पे कोऑर्डिनेट करते हैं, वहां पे वो एक्टिव होते हैं और वहां पे वो अपनी प्रक्रिया शुरू करते हैं और ये काम जो है फिर बहुत तेजी से शुरू होता है। वहां की सरकारों के ऊपर प्रेशर बनाया जाता है, फॉरेन लॉज का हवाला दिया जाता है, नेशनैलिटी पेपर वर्क सब हो जाता है। पेपर वर्क में ही सबसे ज्यादा टाइम लगता है, क्योंकि देखिए एक इंसान वहां चला गया, अब उसके बाद पासपोर्ट नहीं, कुछ नहीं है भी तो चलो हो सकता है जला दें वो, तो ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम होती है कि आखिरकार नेशनैलिटी कैसे साबित करें। तो एक बार ये चीज हो गई, फिर वहां की सरकार जो है वो रिक्वायर्ड स्टेप्स लेके इनको जो है वो छोड़ देती है। और भी प्रोग्राम्स होते हैं, जैसे कई बार एक्सचेंज प्रोग्राम होते हैं, कई बार पाकिस्तान और भारत साथ मिलकर ये डिसाइड करते हैं कि 10 आप हमारे छोड़ें, 10 हम आपके छोड़ेंगे। एक्चुअली क्या है ना कि जब रिश्ते अच्छे होते हैं, रिलेशन अच्छे होते हैं, तो कोई दिक्कत ही नहीं होती। लेकिन दिक्कत यहाँ पे है कि, कि पाकिस्तान और भारत के रिलेशन, रिश्ते बहुत ज़्यादा ख़राब है, तो इसीलिए ये और बड़ी चुनौती बन जाती है कि अगर कोई पाकिस्तान में फंस गया तो उसका वापस आना बहुत ज़्यादा मुश्किल है, ठीक है। लेकिन ये जो मछुआरे हैं, अच्छ-, अभी अच्छी चीज़ हो रही है, क्योंकि खुश की बात है कि, खुशी की बात है कि कुछ ग्रुप्स जो हैं उन्होंने ये पूरा जिम्मेदारी ले रखी है कि कुछ भी होगा हम आपको वापस लेके आएंगे। तो ये लेक्चर था टाइम्स ऑफ इंडिया का, एक बहुत ही अच्छा एडिटोरियल था ये जो मैंने आपको बताया। और ये शानदार कोर्स आप हमारा ज़रूर अवेल करें, आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा और ये आपको हमारे ऐप पे मिलेगा। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.